गूर्णिंग सेवन्थ क्लांस, एर इस चैप्टर सेवन्टीन इन स्पीस. मैन्स क्यूरिसिटी अबाउट स्पीस एंड एगनेस्टु युणिवर्स जो अंत्रिक्ष के बारे में जो मनुश्य की जिग्यासा है and its mysteries is quite natural और इसके रहस्यो को जो सुल्जानिक उच सकता है वो काफी सभाविक है. The term space is used to denote the entire universe और इसमें क्या होता है इस अंत्रिक्ष में पूरी प्रमांड को ही रुपित करने के लिए उनको बताने के लिए the entire universe और इसका जो है उप्योग किया जाता है. Here is also some information about meteors. Meteor also known as the shooting star. इनको जो है shooting star का चाता है कि ये उलका पींड होते हैं and are the pieces dust and debris from the space that burn up the earth's atmosphere. ये क्या होते हैं कि वायू मंडल में प्रिच्वी के वायू मंडल में जलने वाले धूल और गंदगी के तुकड़े होते हैं and burn up the earth's atmosphere where they can create bright streaks across the night sky जहां वेरात के आकाश में जो हैं चमकदार धारियां सी बनाते हुए जाते हैं. next is andromeda galaxy. Andromeda galaxy, it is the closest big galaxy to our milky way यह हमारी आकाशच गंगा के जो हैं सबसे नजजीक होते हैं and it's spiral galaxy like a verse और यह हमारी आकाशच गंगा की तरह हैं जो है spiral होते हैं मतलब एक spring type में हम कह सकते हैं and next is comet. Comet is a luminous celestial body which moves around the solar system usually with a long shining tail और अधुमके तो एक चमकीले जो हैं ख़गोलिय पिंड होते हैं जो प्राई चमकदर पूच के साथ ही जो सवर मंदल के चार और भूमते हैं Next is Supernova Supernova is the biggest explosion that humans have been seen Each blast is the extremely bright, super powerful explosion of a star Supernova होता है वो सबसे बड़ा जो है explosion है यानि कि explosion क्या होता है शोशन करना जैसे या फिर explosion bum blast होता है इस तरह से और जो मिनुष्य कभी ने कभी जो है देखो And each blast is the extremely और जो इसका हर एक पिस फोट जो होता है एक star की तरह होता है एक उज्वल मतलग कि बहुत चमकदार बहुत ही शक्तिशाली होता है Next is Milky Way Milky Way galaxy is a group of billions of stars of which our own star is a member जो हमारी Milky Way है आकाश गंगा है वो एक अर्बो सितारों में से एक स्मून है जिसमें सूर्य भी उसमें से इसका सदर्स्य है Vega is the fifth brightest star in the night sky and the second brightest in the northern calisthel hemisphere जो Vega होता है वो राद की आसमान में पांचमा जो होता है वो प्रतिभाशाली सितारा है और उत्तर जिशा गोलाड में इसके जो है सबसे दूसरा तीज सितारा माना जाता है and now the fact file is asteroids is one of the main rocky planet that moves in elliptical orbits primarily between the orbits of the Jupiter and Mars शुद्र ग्रह जो होता है वो कही चट्टानों के जो है ग्रह में से एक है जो मुख्य रुप से ब्रस्पती और मंगल यानि कि जो Jupiter रुमार से हमारे उनके बीच में ये बढ़ती रहती है the largest structure found in the universe is the Solnay Great Wall एक सूपर cluster of galaxies 4 billion light years across ब्रहमान में ये जो पाया जाने वाला जो एक निर्मान एक स्लोईन महन जो दिवार है वो क्या है चार अरब प्रकाश वर्षों के दुरान जो है अकाश प्रंगाओं में से एक सूपर जो है स्मूह है then we talked about in this video about in space okay thank you have a nice day you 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 you